Last district that is Mandi. Mandi, state of Mandi. Mandi को मैं दो पार्ट्स में बताऊंगा। अगर आप देखेंगे जो मंडी है एक सुकेत, सुकेत को वैसे फाउंड किया गया था एंड मंडी बाद में इसी से ही अलग निकलता है। और ये जो Mandi district है 3950 स्क्वायर किलोमीटर में इसका एरिया है। अगर आप इसका जियोग्राफिकल ओरिएंटेशन देखो, किस किस के साथ ही अपनी जो बाउंड्री शेयर करता है, देखो नॉर्दर्न साइड में भी है वह कुल्लू, यहाँ कुल्लू है कांगड़ा के साथ, ये जो हमारा लड़भड़ोल, jogindernagar और संधोल वाला रीजन है, यहाँ संधोल में ये कांगड़ा के साथ और jogindernagar में कांगड़ा के साथ और पीछे कुल्लू के साथ बाउंड्री शेयर करता है। फिर हम हमीरपुर के साथ जो सरकाघाट धर्मपुर वाला रीजन है, यहाँ सरकाघाट के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है, और बिलासपुर के साथ ये जो इधर सुंदरनगर वाला रीजन है, है ना, और यहाँ फिर सोलन के साथ भी इसकी जो बाउंड्री लगती है और शिमला के साथ भी लगती है। तो मेजोरिटी देखो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट के साथ ही बाउंड्री शेयर कर रहा है, one two three four five six, छह डिस्ट्रिक्ट के साथ जो ये अपनी बाउंड्री है वो शेयर करता है ना। इस तरह के भी हो सकता है कि क्वेश्चन जो है वो देखने को मिले। तो ये छह डिस्ट्रिक्ट के साथ ऑलमोस्ट जो अपनी बाउंड्री है वो शेयर करता है। आपको देखो दो बड़े बड़े जो इसमें नेशनल हाईवे है वो दिख रहे होंगे, एक तो जोगिंदर नगर पठानकोट है, है ना, जोगिंदर नगर पठानकोट जो रेलवे लाइन की भी हम बात करें, शानन पावर प्रोजेक्ट है ना, जिसके लिए हमारा पहला जो पावर प्रोजेक्ट है हिमाचल का लगा था 1926 में, इसको हमने स्टार्ट किया था। वैसे जो इसका इनॉग्रेशन है 1933 में करवाया गया था, है ना। दूसरा जो आपका ये मनाली वाला है, मनाली जो सुंदरनगर मनाली सरकाघाट मंडी कुल्लू वाला जो नेशनल हाईवे जाता है, नेशनल हाईवे पहले 20 और 21, एन एच 21 और 20 जो है इनके पुराने नाम थे, एन एच 20 एंड 21। ये जो दो नेशनल हाईवेज है ये कहाँ से जाते हैं, मंडी से जाते हैं। अब आपको पता है बड़े प्रोजेक्ट्स की जो हम बात कर रहे हैं, एक तो हम यहाँ पर इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट, पता नहीं उसमें गवर्नमेंट का प्रपोजल है वैसे कि यहाँ पर बनाना है, बट उसके जो सोशियो इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस देख रखे हैं, you know the socio economic implications means कि वहाँ की जो सोसाइटी है, what is the impact on the on the on the society, कि कितने जो लोग हैं रिहेबिलिटेट हो रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी वहाँ का जो वेजिटेशन है कितना ज्यादा चेंज हो रहा है, उस पर कितना इंपैक्ट पड़ रहा है। तो उसका एक रिपोर्ट आया था हिप्पा में, जो Himachal institute of public administration है, उसका रिपोर्ट आया था कि हमीरपुर के जाहू में शायद बनाने की उसमें बात हो रही है, क्योंकि वहां पर जो उसके उसमें इतने ज़्यादा जो लॉस है वो लोगों को नहीं हो रहा है। अब पता नहीं गवर्नमेंट अभी भी कह रही है कि हमने वहीं पर बनाना है। तो इस तरह का जो बल वैली है, ये वहाँ की फर्टाइल वैली है मंडी की, सुंदरनगर की, तो वहां पर ये जो हमने ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बनाने की है वो बात कर रहे हैं। और एक जो नेशनल, एक जो दो नेशनल हाईवे हैं और एक हमारा जो यहाँ ये रेलवे लाइन है, है ना, पठानकोट जो जोगिंदर लाइन रेलवे लाइन है, ये यहाँ पर इस डिस्ट्रिक्ट को अटैच करती है। तो आप देखेंगे ये जो राजा थे ये लगभग सेम डायनेस्टी के रूलर होते हैं।
एक जम्मू कश्मीर का किश्तवाड़ है जिसकी की जो नींव है वो भी सेन डायनेस्टी के द्वारा की जाती है, और एक मैंने क्योंथल आपको बताया था गिरीश सेन ने जिसकी नींव रखी थी, है ना, और एक ये सुकेत है, सुकेत, किश्तवाड़ और मंडी। सुकेत से ही बाद में अलग कौन निकलेगा, मंडी भी निकलेगा। तो इस तरह से जो ये ये जो रियासत है ये सारे के सारे आप देखेंगे, मैं बता रहा था आपको कि जो कुल्लू का राजा था वो जो मंडी का ये रूलर था विक्रम सेन, और वहाँ कुल्लू का हस्तपाल था, वो क्या कर रहे थे, वो एक दूसरे के साथ हस्तपाल वहाँ इंटरफेयर कर रहा था ना, ये कहीं रिलीजियस जो जर्नी में वो गया हुआ था, इसका भाई त्रिविक्रम सेन और हस्तपाल इसके साथ मिलकर के कॉन्स्पायर करते हैं, फिर वापिस आते हैं कि सेल्फ लेता है कि इनसे क्योंथल वाले सेल्फ लेता है, जियोरे के पास लड़ाई हो जाती है जिसमें हस्तपाल और जो विक्रम त्रिविक्रम सेन है वो दोनों मारे जाते हैं। तो ये एक ही बाप की औलादें थी, कौन कौन, सुकेत, मंडी, क्योंथल और किश्तवाड़। तो ये भी पूछा जाता है आपसे कि ये जो रोलर है ये कहाँ से आए थे और इन्होंने कौन सी जो रियासत है उसकी नींव रखी थी, ठीक है। तो इसमें हमने देखना है और मोर ओवर आप देखेंगे यहाँ पर एक तो जो हमारे पास रिसोर्सेज है वो गोगरधार में गुमा, गुमा में गुमा और जो ये द्रंग की माइंस है, नमक की जो माइंस है गुमा एंड द्रंग, इनके ऊपर इनकी लड़ाई चलते रहेगी। साथ के जो पड़ोसी स्टेट है, एक तो इसके साथ कौन लगता है, कुल्लू लगता है, दूसरा मंडी और सुकेत आपस में लड़ेंगे, कुल्लू के साथ है, बुशहर है साथ में, है ना, तो इन या कांगड़ा है, तो इन जो ये इसके साथ के नेबर के जो रूलर हो गए इनके साथ इसकी जो आपको है वो स्कर्मिशेस देखने को मिलेगी, या जो लड़ाइयाँ है, जो बैटल्स है, फाइट्स है, वो इनके साथ इनको आपको देखने को इसमें मिलती है। तो ये हमने देखना है। आ, तो इसमें भी हम वैसे ही देखेंगे, आ, पहले Geography, ज्योग्राफिकल फैक्ट्स क्या है, then we have economy, economical जो एस्पेक्ट्स है वो इसके मंडी के क्या है, then we have facts and figure, then history. इसको इस पार्ट में ही हमने देखना है मंडी को। तो मंडी से मंडी और सुकेत को, सुकेत हम अलग फेज में देखेंगे और मंडी है अलग जो है एक अलग फेज में देखेंगे। इसको दो पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। पहले अगर हम Geography की बात करते हैं या मंडी के बारे में जो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, the history of Mandi written by Vikram Kayastha, ये जो बुक लिखा गया है the history of Mandi by Vikram Kayastha, ये बुक लिखता है इसके ऊपर। और दूसरा जो एक बुक है the history of Mandi state, the history of Mandi state, एक है history of Mandi that is written by Vikram Kayastha और एक है the history of Mandi state written by Manmohan Singh. ये जो दो लोगों ने ये बुक्स लिखी हुई है मंडी के ऊपर, इनके बारे में बताया गया है मंडी के बारे में इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो ये जो है मंडी की इंफॉर्मेशन बताते हैं। और इसमें अगर आप Geography की बात करें, धौलाधार, यहाँ रेंजेस हम देखते हैं कौन कौन सी जो रेंजेस है यहाँ फॉल करती है। धौलाधार है, then we have Sikandar Dhar, किसका एक्सटेंशन है Sikandar Dhar? Then we have Sikandar Dhar है, गोगर धार है एंड बैरकोट। धौलाधार, सिकंदर धार, गोगर धार एंड बैरकोट। ये ये तीनों जो है ये शिवालिक्स की ही एक्सटेंशन मानी जाती है। कहीं इसको सिकंदर धार को धौलाधार का एक्सटेंशन भी लिखा होगा, बट धौलाधार का एक्सटेंशन नहीं है, ये किसका है? सिकंदर धार का है। We talk about the Dhauladhar, Dhauladhar आप देखेंगे, हमने देखा था धौलाधार कैसे निकल रही है, कहां से अलग हो रही थी? ग्रेटर हिमालय से, that is from Badrinath, Badrinath से अलग हो रही है। और इसको जो रामपुर के पास है वो कौन इसको बाइसेक्ट कर रही थी? सतलज। वहां से फिर जो ये एंटर है वो सतलज कहाँ करती है, सॉरी धौलाधार कहाँ करती है? कुल्लू में। कुल्लू को कैसे डिवाइड कर रही थी? इनर और आउटर सराज में, है ना। एक साइड को आनी कुल्लू लग रहा है, दूसरी साइड को बंजार लग रहा है, फिर बीच में देखो आगे निकल रही है और यहाँ मंडी और कुल्लू के साथ बाउंड्री बनाती हुई जा रही है। ये जो मंडी का अगर आप रीजन देखेंगे, मंडी का अगर जो मैप है, यहाँ ये शिमला है, शिमला के साथ ही इसका करसोग लगता है, तत्ता पानी जो करसोग वाला रीजन है ये लगेगा। थुनाग, इधर थुनाग आता है, फिर यहाँ पर बाली चौकी, ये जो सराज कॉन्स्टिट्यूएंसी हमारे जयराम ठाकुर जी की, ठीक है, थुनाग, बाली चौकी, और यहाँ से आगे ओट लगता है, ओट जहां पर जो हमारी ब्यास है वो कुल्लू से एंटर कर जाती है ना। और यहाँ से आगे जो ओट से आगे पदर वाला रीजन लगता है, पदर वाला रीजन है, फिर जोगिंदर नगर आता है, लड़बड़ोल है, और उसके साथ ही संधोल लगता है, संधोल के साथ यहाँ पर धर्मपुर, सरका घाट, और फिर जो है यहाँ सुंदरनगर है, फिर सुंदरनगर के साथ नीचे कोई बिलासपुर है और इधर को सोलन है। तो ये वाला जो रीजन है, इस तरह से मंडी की हमारी जो फिजियोग्राफी है वो देखने को मिलती है। तो ऐसे धौलाधार जा रहा है, ये जा रहा है धौलाधार यहाँ से यूं दिख रहा है मैप, है ना। ये देखो ये क्या है, यहाँ कुल्लू डिवाइड हो रहा है, इनर और आउटर में कुल्लू डिवाइड हो रहा है। यहाँ आगे जाकर के दुलची पास है, यहाँ मंडी और कुल्लू के बीच में है ना, ऐसे जा रहा है और यहाँ जोगिंदर नगर को अलग कर रहा है। हमने देखा था यहाँ भूभू जोत भी था। तो ये ऐसे इसको कुल्लू यहाँ से अलग हो रहा है, मंडी यहाँ से अलग हो रहा है, ये दोनों अलग हो रहा है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर मैं बता रहा था कि कल्चर प्रॉक्सिमिटी अगर आप देखेंगे जो ये यहाँ कुल्लू वाली साइड है, जोगिंदर नगर और इनकी काफी कल्चर में सिमिलैरिटी है। और वैसे ही आप यहाँ देखेंगे जो ये बाली चौकी वाला रीजन है और ये कुल्लू वाला रीजन है, क्योंकि बैक साइड में एकदम इसकी तीर्थन वैली है, है ना, तीर्थन वैली जो ओट से बैक साइड को एकदम तीर्थन वैली है, तो यहाँ इनके लोगों की कल्चर सिमिलैरिटी है। फिर ये करसोग वाला देखेंगे तो महासू का पार्ट हुआ करता था, जो करसोग है ये जो हमारा शिमला का कोटगढ़ कुमार सेन रामपुर वाला रीजन है, इनकी कल्चर सिमिलैरिटी इनके साथ मिलती है। और फिर इधर ये सुंदरनगर वाला देखेंगे, सुंदरनगर और संधोल वाला रीजन, ये हमीरपुर कांगड़ा और बिलासपुर, इनका जो कल्चर सिमिलैरिटी है वो आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। बाद में when we will we will discuss about the politics of pressure groups, है ना, उसमें आप देखें कि, कि जो सब रीजनलाइजेशन है पॉलिटिक्स की कैसे हुई है, वहाँ पर भी ये जो आपकी हिमाचल की फिजियोग्राफी देख करके वो आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं। So this is the location of Dhauladhar, ठीक है। आगे बात समझ, ऐसे धौलाधार यहाँ जा रही है, कुल्लू को डिवाइड करते हुए यहाँ मिल रही है, और यहाँ पर पीर पंजाल और धौलाधार मिल रहे थे, और यहाँ से मुड़ जाती है धौलाधार, ठीक है। सो दिस इज द, ये नॉर्दर्न साइड में हम कह सकते हैं कि कहाँ जा रही है, मंडी के नॉर्दर्न साइड में धौलाधार जा रहा है, धौलाधार नॉर्दर्न साइड में जा रहा है, तो ये इसका यहाँ पर बाउंड्री रहता है। और यहाँ जो इसकी हाईएस्ट पीक है मंडी में वो है धौलाधार में ही है, दैट इज नागरू। ये जो नागरू है चौंतालीस सौ मीटर इसकी हाइट है, लगभग four four zero four three metre, इतनी हाईएस्ट जो समिट है वो देखने को मिलती है धौलाधार में। मंडी में जो हाईएस्ट हाइट है वो यहाँ तक के लिए जाती है। तो ये आपकी नागरू जो है धौलाधार की हाईएस्ट पीक है, और इसमें ही पासेस भी है। कौन कौन से पासेस हमने देखे थे, जैसे दुलची पास, किसके बीच में दुलची पास? कुल्लू और मंडी के बीच में। और दूसरा था प्रजानंद गलू, प्रजानंद गलू, ये भी किसके बीच में है? एंड तीसरा भूबू जोत, किसके बीच में? Jogindernagar और कुल्लू के बीच में। सो ये जो तीनों के तीनों पासेज है again situated in the Dhauladhar range. Then उसके बाद जो एक्सटेंशन है वो किसका आता है? शिवालिक्स का आता है। शिवालिक्स हमने देखी थी सिकंदर धार, इसको कांगड़ा में क्या बोलते हैं? पपरोला रेंज। पपरोला जो रेंज है ये एक्सटेंड हो करके कौन सी रिवर को क्रॉस करके ये जाती है? बिनवा। बिनवा को क्रॉस करके जैसी बैजनाथ में बिनवा को ये क्रॉस कर रही है, इसको दूसरी साइड क्या बोल रहे हैं हम? सिकंदर धार बोल रहे हैं। तो सिकंदर धार में ये जो है ये दो पार्ट में डिवाइड होती है, एक है लिंगटी, लिंगटी हिल्स है, और दूसरा है Kamlagarh hills. Now you will see as we have we have talked about the Nagar fort, Kangra fort, इसी तरह का kamlagarhfort भी आपको एक देखने को मिलेगा धर्मपुर में, जो धर्म कॉन्स्टिट्यूएंसी है वहाँ पर ये जो आपको kamlagarhfort है आज भी लगभग 100 किलोमीटर दूर है, मंडी जो हेडक्वार्टर है वहाँ से ये देखने को मिलेगा kamlagarhfort. ये भी एक इसी तरह का स्ट्रॉन्ग जो फोर्ट है वो रहा था। वैसे बताया जाता है कि इसके ऊपर भी टाइम टाइम पर जो बड़े सारे जो इन्वेजन है वो होते हैं। संसार चंद जब कांगड़ा का राजा बनेगा, ईश्वरी सेन को बंदी बना करके ले जाएगा, तो उसने भी कॉन्स्पायर किया था। यहाँ के जो मुरली और मानकू दो वजीर थे, दो जनरल थे, उनके साथ उसने कॉन्स्पायर किया था। बट अगेन एक भागू वजीर था, उसकी हेल्प से जो है ये kamlagarhfort है इसको नहीं वो नेक्स्ट कर पाया था, नहीं जीत पाया था। बट फिर भी इस राज्य को बंदी बना करके उसने नदौन में 12 साल तक के लिए रखा था, लगभग जब तक के लिए जो गोरखास नहीं आते हैं उसको लिबरेट नहीं करवाते हैं। फिर बाद में देखेंगे during the time of Balbir Sen, Balbir Sen जब यहाँ राजा बनेगा तो उसके टाइम में क्या होगा, ये जो ये जो यहाँ के ये कमांडर है, क्योंकि 1809 के बाद जब रंजीत सिंह के अंडर आ जाएगा और रंजीत सिंह को फिर इसको जो मंडी को है वो उसको हर्जाना देना पड़ता है, टैक्स देना पड़ता है। और बाद में 1839 में जब इसकी डेथ हो जाएगी महाराजा रंजीत सिंह की, तो उसके बाद जो उसका बेटा नौ निहाल सिंह है वो फिर से इन्वेजन करेगा। वो कांगड़ा के वो जो है मंडी, सुकेत, कुल्लू के ऊपर वो अटैक करेगा और उसका एक कमांडर होता है जनरल बेंचूरा। जो जनरल बेंचूरा है ये फ्रांस का रहने वाला होता है, ये कमांडर होता है, ये उसके ऊपर अटैक करेगा। तो ऐसा बताया जाता है कि लगभग एटीज़ और फोर्टीज़ में है ये जो सिख फोर्सेज है वो इसको जीत लेती है। एटीन फोर्टीज़ में इस kamlagarhfort को वो जीता जाता है। फिर कहते हैं आगे जा कर के जब शमशेर सिंह जो है लाहौर में महाराजा बनेगा तो उसने जो वापिस है ये दे दिया था मंडी के रूलर को। बट अगेन फिर 9 मार्च 1846 की ट्रीटी के तहत मंडी जो है वो किसके अंडर आ जाता है, वो ब्रिटिशर्स के अंडर आ जाता है। एंड ये जो kamlagarhfort है वो भी अगेन किसके अंडर आ जाएगा, वो दोबारा ब्रिटिशर्स के अंडर आ जाएगा, है ना। तो इसकी देखेंगे हम किसने ये स्टार्ट किया था। हरिसेन वहाँ के रूलर हुए हैं, उन्होंने इस जो फोर्ट को बनाना स्टार्ट किया था। बट 1625 में फाइनली जो है ये किसके द्वारा कंप्लीट करवाया जाता है, surajsen के द्वारा। तो ये surajsen फाइनली जो कमला, kamlagarhfort है इसको बना करके तैयार करेगा। तो इसकी भी हम हिस्ट्री की बात करेंगे। तो इस तरह से ये जो सिकंदर धार है यहाँ दो पार्ट में डिवाइड, एक साइड लिंगटी है, दूसरी साइड कमलागढ़ हिल्स है। और ऐसा माना जाता है कि the Sikandar, the Alexander the great, वो जो आए थे इस पहाड़ी तक के लिए उन्होंने अटैक किया था और लगभग जो ब्यास नदी के कॉन्फ्लुएंस तक के लिए ऑलमोस्ट, और यहाँ से वो उसकी जो फोर्सेज है वो वापस मुड़ जाती है because of various reason, religious reason भी बताया गया, स्ट्रेटेजिकल रीजन भी बताया गया, और यहाँ से वो वापस जो लोग हैं मुड़े थे और उन्होंने जो अपने वहाँ पर उसके जो स्टैचूज है वो भी बनाए थे ब्यास नदी के। अब तो वो डिस्ट्रॉय हो गए हैं, पर उनके जो है उन्होंने पत्थरों के जो ऐसे सपूत है वहाँ पर स्तूप है, जो स्तूप है वो स्टूपाज है वो उन्होंने बनाए थे, जो बहुत देर तक के लिए उसकी जो रेमिनेंट्स है वो देखे जाते थे। तो फिर जो इनके पांच लोग हैं वो कहते हैं कुल्लू के मलाना में आकर के रहने लगे। So this is about the Sikandar Dhar. और यहाँ पर जो है kamlagarhfort इसी धार, इसी रेंज में देखने को मिलता है, और जो लिंगटी की पहाड़ियाँ हैं वो भी इसी में से ही निकली है, और ये बैरकोट से बिनवा जो रिवर है इसको अलग करती है। Then उसके बाद आता है गोगरधार। गोगरधार में गोमा और द्रंग की माइंस है, गोमा एंड द्रंग। अब आपने देखा होगा नमक तो आप सोचते हैं कि वो तो सी में बनता है, बट ये जो है सेंधा नमक है, है ना। सेंधा नमक देख रखा है ना, वैसे भी सेंधा नमक अच्छा होता है, व्हाइट नमक तो इसको एडवाइजेबल भी नहीं होता अपने डाइट के लिए। तो ये जो आपने गोमा और जो द्रंग की जो माइंस है यहाँ पर सेंधा नमक है वो निकाला जाता था। और टाइम टाइम पर आपने देखा होगा सुकेत और जो मंडी है कुल्लू है, जब भी कोई रूलर है कुल्लू का पावरफुल हो जाएगा तो वो इसको अपने कंट्रोल में लेगा, सुकेत का पावरफुल हो जाएगा वो इसको अपने कंट्रोल में ले लेगा, मंडी का हो जाएगा, तो इसके ऊपर वो लड़ते रहेंगे, because ये एक नेचुरल जो रिसोर्स है वो हमारे पास था, है ना, एक जो हमारे पास रिसोर्स है वो था। ये यहाँ गोगरधार में देखने को मिलेगी। फिर ये जो बैरकोट धार है ये रिवालसर से लेकर सुकेत तक के लिए देखने को मिलती है।
Rewalsar to Suket, Rewalsar to Suket तक के लिए जो ये, अ, धार है वो आपको देखने को मिलती है। तो अगेन अगर आप देखेंगे हिमाचल में इसका Mandi district का एक अपना, अ, इम्पोर्टेंट प्लेस है, because, अ, ये सेकंड जो हा-, बड़ा डिस्ट्रिक्ट है आफ्टर कांगड़ा, ये जो तीन बड़े डिस्ट्रिक्ट है शिमला, अ, मंडी एंड, अ, कांगड़ा, तो उसके बाद कांगड़ा के बाद पॉपुलेशन वाइज दूसरे नंबर पर कौन आता है, मंडी आता है ना। भले एरिया वाइज ज़्यादा बड़ा नहीं है, और, अ, पॉलिटिकली भी आप देखेंगे पंद्रह कॉन्स्टिट्यूएंसी, पंद्रह एमएलए कांगड़ा से चुन के आते हैं और दस जो एमएलए हैं वो मंडी से चुन के आते हैं। और अगर मंडी पार्लियामेंट्री की अगर बात करें जिसमें शिमला की रामपुर सीट भी आती है, किन्नौर वाली जो पा-, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो भी रहती है, और लाहौल स्पीति भी रहता है, और हमारा जो, अ, दूसरा उसके बाद भरमौर वाली कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये इंडिया की एरिया वाइज सेकंड लार्जेस्ट जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है मंडी पार्लियामेंट्री की सीट वो इंडिया में मानी जाती है after the Ladakh constituency. Area wise आप देखो कहाँ शिमला का रामपुर है, कहाँ मंडी है, कितने डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं, पूरा लाहौल स्पीति है और आधा चंबा है, one two three four five लगभग जो पांच जो, अ, डिस्ट्रिक्ट है वो इसमें कवर हो रही है। आपने देखा होगा यहाँ से जो, अ, राजा वीरभद्र सिंह है वो भी कई बार यहाँ से पार्लियामेंट्री के जो चुनाव है एज एमपी बन करके गए। आजकल जो, अ, रानी प्रतिभा सिंह है वो भी यहीं से इसी मंडी पार्लियामेंट्री सीट से जो है वो एमपी, अ, है। तो ये हमारा Mandi district का जो रेंजेस है वो हमने देखी, जिसमें धौलाधार है, सिकंदर धार है, गोगर धार है एंड बैरकोट धार है, जिसकी हम बात कर रहे थे कि यहाँ पर जो ये इसमें पासेज है और ये जो इसकी हाईएस्ट पीक है वो देखने को मिलती है। Then उसके बाद अगेन, अ, रिवर, रिवर हमने वैसे तो डिटेल से कर रखी है। यहाँ दो जो बड़ी नदियां हैं वो देखने को मिलती हैं, एक है ब्यास और दूसरी है सतलज। सतलज आपको पता है सिर्फ बाउंड्री वाले रीजन में ही बहती हैं। ब्यास की अगर हम बात करते हैं, ब्यास भी देखो कहाँ रोहतांग से निकल करके वो आती है, नगर मनाली कुल्लू होते हुए जो है लारजी ओट के पास ये कहाँ निकल जाती है, मंडी में निकल जाती है। ये इसका एकदम यहाँ यू टर्न ले लेती है ब्यास। ऐसे देखो जो ये ओ-, ओट है यहाँ ये एंटर कर रही है, यूं ओट में एंटर करने के बाद यहाँ से ये मुड़ जाती है, है ना, यहाँ से मुड़ेगी और लगभग ओट, ओट से कहाँ जाएगी, पंडोह आएगी, पंडोह से मंडी आएगी, यहाँ से मंडी से होते हुए फिर ये संधोल, संधोल के पास ये कांगड़ा में निकल जाएगी और यहाँ कांगड़ा और मंडी के साथ हल्की सी बाउंड्री बनाएगी। फिर जो है कांगड़ा और जो हमीरपुर को है ना, कांगड़ा और हमीरपुर में आज भी जाओ दरिया आर पार चलता है इनका, दरिया आर हमीरपुर है, दरिया पार कांगड़ा है। तो इस तरह से जो है earlier this was the part of, uh, state of Kangra. तो यहाँ जो है संधोल के पास से ये कांगड़ा में एंटर कर जाती है। इस तरह से जो ब्यास है वो एक जो है लगभग बीच से निकल जाती है और जो सतलज है वो ऑलमोस्ट बाउंड्री बनाती हुई जाती है, जिसमें आपने देखा कि कहाँ पर ये जो सतलज है वो बाउंड्री बना रही है यहाँ शिमला और मंडी के साथ। ये जो तत्ता पानी सुन्नी वाला रीजन है ना, पहले कुल्लू और इसके साथ बना रही है बाउंड्री। यहाँ फिरनू विलेज है, फिरनू विलेज है जहाँ से मंडी जो है, जहाँ मंडी सतलज ऐसा मानते हैं कि एंटर कर रही है मंडी में, बट ये ऑलमोस्ट बाउंड्री बाउंड्री बनाती हुई जा रही है। तो फिरनू विलेज के पास पूछा जाता है बहुत बार विलेज कि फिरनू विलेज के पास ये मंडी में एंटर कर रही है। और देहर, देहर देहर के पास जो है वो छोड़ के, डी ई एच आर, देहर के पास ये छोड़ करके कहाँ जा रही है, मंडी को छोड़ करके निकल जाती है। फिर हमने इसकी इनकी ट्रिब्यूटरीज की भी हम जैसे बात कर रहे थे, वैसे इसकी जो ट्रिब्यूटरी है ब्यास की आपने देखी है, एक तो उहुल है, ये उहुल आजकल न्यूज में भी है, अभी सीएम साहब ने जो बता रखा है कि इसको हमने जल्दी इस पावर प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना है ना, तो राणा रिवर के नाम से भी जानी जाती है, इसकी जो ट्रिब्यूटरी है उस पर ये बन रहा है। और अगेन जो है उहुल जो है ये जो मेन रिवर सिस्टम है वो उहुल, उहुल का है। और इसी पर हमारा जो शानन प्रोजेक्ट है, शानन जो प्रोजेक्ट है वो भी इसी पर बना हुआ है, शानन पावर प्रोजेक्ट्स उहुल है। और ये कौन सी नद, कौन सी वैली बनाती है, हम्म? चुहार वैली, ये इस उहुल रिवर के द्वारा बनाई जा रही है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट इसकी ट्रिब्यूटरी सुकेती है। सुकेती आपको पता है किसको डिवाइड, कौन सी वैली बनाती है, बल वैली, बल है नहीं बल, सुकेती। ये जो सुकेती है अगेन सुकेत नाम ही इस वजह से पड़ा है, सुखसार के नाम से भी जाना जाता था सुकेत। तो ये जो बल वैली है ये सुकेती नदी के द्वारा बनाई जा रही है। ये दो यहाँ की इंपॉर्टेंट जो अपनी ट्रिब्यूटरी है मंडी में, बड़ी नदियां तो सतलज और ब्यास है, बट ये सुकेती और जो उहुल है। एक और ट्रिब्यूटरी लूनी भी है, लूनी, रीना, सोन, है ना, ये छोटी मोटी ट्रिब्यूटरी है जिनका आप आ, नाम ले सकते हैं। द राणा रिवर इसकी उहुल की अपनी ट्रिब्यूटरी है, इनके बारे में भी आप देख सकते हैं। ये जो है इसकी ट्रिब्यूटरी है वो यहाँ देखने को मिलती है। और जो सतलज है, सतलज में भी हमने देखी थी, वैसे तो सतलज में मंडी की कौन सी थी, इमला बिमला है ना, इमला बिमला है, और सिउन और सिवाना भी है। ये बड़ी छोटी छोटी वो है रेगुलेट्स है, इनके बारे में तो इतना पूछा तो नहीं अभी तक। तो ये जो है सतलज की ट्रिब्यूटरियाँ, एक भगवती भी है, सिवाना है, बागरा, कट्टू, भगवती, ये जो ऐसी छोटी छोटी रिवर है वो सतलज में देखने को मिलती है। और इस पे आपने देखा होगा एक तो हमारा जो डैम है वो कौन सा बना है ब्यास में, पंडोह, ब्यास सतलज लिंक। पंडोह से हमने जो है इसका पानी कहाँ डाल रखा है, सतलज में डाल रखा है। इन दोनों को हमने कनेक्ट कर रखा है ब्यास और सतलज को सलापड़ के पास, ठीक है। और दूसरा जो इसमें है ब्यास में, फिर कांगड़ा में आगे जाकर के और दूसरा बनता है महाराणा प्रताप सागर, पोंग डैम जिसको हम बोलते हैं। और सतलज में कौन सा बना है, कोल डैम।
है ना। वर्ल्ड बैंक की हेल्प से जो है ये शिमला टाउन के लिए यहाँ से वाटर इरिगेशन जो प्रोजेक्ट है वो भी लाया जा रहा है। ये सोन कोल डैम के नाम से है। ये जो दो बड़े हमने पावर, बड़े जो दो रिजर्वायर्स है वो इसमें बना रखे हैं। तो ये यहाँ की रिवर्स है। फिर उसके बाद और क्या है, wild life sanctuary. Wild life sanctuary Mandi में कौन कौन सी है? एक तो है बांदली 1962 में बनी है, दूसरी है शिकारी देवी, ये भी कब बनी है? 1962 में, और तीसरी है नारगू, ये भी 1962 में बनी है। और ये नियरेस्ट टाउन कौन सा है इसका? है मंडी, और ये दोनों है सुंदरनगर। बांदली एंड शिकारी देवी सुंदरनगर के पास है और जो नारगू है ये मंडी के पास है। तो ये जो है हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। कोई नेशनल पार्क यहाँ देखने को नहीं मिलता है और ग्लेशियर भी नहीं है। पीक हमने देखी जो वहाँ की है नागरू, एक जो हाईएस्ट पीक है वो मानी जाती है। और, और इसकी Geography में क्या रहा, लेक्स है। लेक्स भी यहाँ इंपॉर्टेंट है, जैसे लेक्स में आती है यहाँ 8-10 जो लेक्स है वो देखने को आपको मिलेगी। इसमें भी है जैसे रिवालसर है, पराशर और कमरूनाग है, कुमार बहा है, कालासार, सुखसार, नीलसार, चिट्टासार, खड़सार, देनासर, देनासर तो वहाँ है ना कांगड़ा में, बाउंड्री में है इनकी ना, मैंने कहाँ बताई थी, मंडी में बताई थी। ये दोनों jogindernagar के पास ही है मंडी और इसकी में ना, कहीं मंडी में भी बताया गया है, कहीं कांगड़ा में अभी। और साफ सार भी है एक और, मच्छियाल, यही है ना, आर्टिफिशियल में पंडो और कोल होगी। तो ये जो है हमारी यहाँ पर लेक्स देखने को मिलती है। इसमें हमने देखा था रिवालसर है, प्राशर, रिवालसर आपको पता है जिसमें कि तीनों धर्मों के जो लोग हैं इसको मानते हैं। क्यों मानते हैं इसको? हिंदू धर्मों के लोग क्यों मानते हैं? हिंदू, बुद्धिस्ट और सिख, तीनों धर्मों के लोग हैं इस प्लेस को रिवेयर करते हैं। दिस इज बिकॉज यहाँ ऐसा माना जाता है, बुद्धिज्म लोग क्यों मानते हैं कि जोहर, जोहर नाम था मंडी का, यहाँ का जो राजा है वो कौन हुआ? हम्म? तो ये जो जो जोहर है यहाँ का राजा होता है और उसकी जो बेटी है मंदरवा होती है, मंदरवा इसकी बेटी होती है और वो रिलीजियस डिस्पोजिशन के लिए कहाँ जाती है? शांत रक्षिता के पास, है ना। तो शांत रक्षिता के पास कहते जब जा रही होती है तो लोगों ने है वो राजा के पास बैकबाइटिंग करते हैं और इससे जो है वो क्या हो जाता है, वो एंग्री हो जाता है अपनी इस लड़की से। और उसने बाद में क्या किया, जो वो शांत रक्षिता था उसको जिंदा पायरी में जलाया जाता है, एक पायरी बनाया जाता है और उसको जिंदा ही उसमें आग लगाई जाती है। और जो ये मंदरवा होती है, जो मंदरवा होती है उसको क्या करा जाता है, उसको एक कांटों से भरी कब्र खोदी जाती है और उसमें उसको दफनाया जाता है। और कुछ टाइम के बाद जो पायरी में आग लगाई गई थी, कहते जब वो जो धुआं बुझ ही नहीं रहा था, धुआं निकला हुआ था, तो उसने अपने लोगों को भेजा और वहां पर जब वो जा करके देखता है एक नीचे लेक बना हुआ है जहाँ वो पायरी खोद रखी थी और उसके ऊपर जो एक लोटस खिला हुआ है, है ना। तो तब से जो लेकर है बुद्धिस्ट धर्मों के जो लोग हैं उसको, क्योंकि पद्म संभव की इसको तपोस्थली माना जाता है, इसीलिए जो बुद्धिस्ट रिलीजन के लोग हैं इस प्लेस को विजिट करते हैं। और हिंदू धर्मों के लोग जो है वो लोमश ऋषि यहाँ पर जो है उन्होंने लोमश ऋषि ने लोमश ऋषि को लॉर्ड शिवा ने ब्लेसिंग दी थी। वो जो तैरते हुए टापू की झील भी इसको बोला जाता है, यहाँ से जो टापू है वो दिखते हैं, आईलैंड्स जो देखने को मिलते हैं, वो इनको यहाँ पर शिवा ने वो दिए गए थे, इसीलिए हिंदू धर्मों के लोग इसको रिपेयर करते हैं। और सिख धर्मों के लोग, क्योंकि जो गुरु गोविंद सिंह जी हैं उन्होंने इस प्लेस को विजिट किया था, इसीलिए जो तीनों धर्मों के लोग हैं इस रिवालसर को मानते हैं। अगेन प्राशर है, फिर ये कमरू नाग है, कमरू नाग भी जो है ये वहाँ के देवता है, है ना, जिनको कि कर्ण का जो अवतार है वो माना जाता है, कर्ण देवता के रूप में इनको पूजा जाता है। कुंत भयोग है, ये कुंती की प्यास बुझाने के लिए जो अर्जुन ने यहाँ पर, यहाँ पर जो पानी है वो निकाला था, है ना। फिर कुमार वाह है, ये सारे की सारी कालासार, सुखसार, ये back side of Sundernagar town की आती है, कालासार, सुखसार, नीलसार, चिट्टासार, कटसार, है ना। डैनासार जो है एक डाइन हुआ करती थी, जब जो लॉर्ड शिवा मणि महेश जाते थे पार्वती के साथ, तो वो कहते इस प्लेस पे रेस्ट करते थे और यहाँ एक डाइन हुआ करती थी, वो उनको सोने नहीं देती थी और फिर बाद में जो शिवा ने उसका वध कहते कर दिया था, है ना। फिर इसी तरह से जो है एक ये मछियाल भी है, मछियाल भी बोला जाता है, जोगिंदर नगर में है ये लेक भी। यहाँ पर भी जो है माता संतोषी का भी मंदिर है और मच्छिंद्र नाथ जो ऋषि है उनका भी यहाँ टेंपल देखने को मिलता है। और यहाँ आज भी लोग जो है मछलियों को नत्थे पहनाते हुए दिखे देखे जाते हैं मंगलवार और शनिवार के दिन, है ना। बट जो अ, कहते उससे पहले ये भी मान्यता थी वहाँ कि जब लोगों के घर में कोई फंक्शन होता था तो यहाँ पर जो उनको बर्तन लगते थे वो उस झील में आते थे और वो यूज होने के बाद उसको वापस साफ करके इस झील में डाल देते थे। और कहते these all are जनश्रुतिज है ये, है ना, कोई प्रूफ बातें नहीं है। फिर कहते कोई ऐसा बीच में लोभी व्यक्ति आया होगा जिसने कि लालची इंसान ने उसको वापस नहीं किया और तब के बाद जो ये बर्तन का वहाँ आना और जाना था ये बंद हो जाता है। तो इस तरह का जो भी रहा होगा वो हमारा नहीं है कंसर्न। तो इस तरह से जो है these are the lakes which is situated in the district Mandi. और क्या रहा है यहाँ की Geography में, है ना, this is all about geography. ये इसकी जो Geography में है वो देखने को मिलता है। और इसके बाद इसकी जो Economy है, मंडी की जो Economy है, अगर आप Economy के बारे में देखते हैं, यहाँ की Economy में सबसे पहला जो पावर प्रोजेक्ट है वो है Shannon power project. Shannon power project है ये पंजाब गवर्नमेंट के पास है लीज में अभी भी, अगले साल इसकी लीज खत्म हो रही है। और 1926 में इसका काम स्टार्ट होता है और 1933 में बन करके ये तैयार होता है। 1933 में फर्स्ट जो फेज था उसका इनॉग्रेट किया जाता है बाय लॉर्ड विलिंगडन। लॉर्ड जो विलिंगडन है ये इसका फर्स्ट फेज इनॉग्रेट करते हैं। और बीएस जो पेटी है ये इसके चीफ इंजीनियर थे। बीएस जो पेटी है वो इसके चीफ इंजीनियर थे।
बेटी नहीं, बेटी नहीं, बेटी बी है ये, बी, बी फॉर बाल वाला, बीसी बेटी। 1926 और 1933 में फर्स्ट फ़ेज़ इसका इनॉग्रेट किया जाता है और इसके जो चीफ इंजीनियर है वो कौन होते हैं? बी एस बेटी, है ना। और जो पहला हमारा ये पठानकोट jogindernagar रेलवे लाइन है वो भी इस टाइम, क्योंकि रॉ मटेरियल इसके लिए लाना था और जो मशीनरीज है उसकी ट्रांसपोर्टेशन करनी थी, तब जो है ये पहला पावर प्रोजेक्ट या पहले जो रेलवे लाइन है वो भी यहाँ के लिए लाई जाती है शानन तक के लिए। तो ये जो है ओल नदी पर ये बना हुआ है, या तो जो राणा रिवर है वहाँ पर ये बना हुआ है ओल power project, Shannan power projects. और यहाँ 1962 में बल वैली में इंडो जर्मन एग्रीकल्चर के लिए प्रोजेक्ट एक चला रखा है, इंडो जर्मन चांगर प्रोजेक्ट्स के नाम से भी जाना जाता है, in collaboration with the government of government of Germany. इसके साथ जर्मनी के साथ हमने जो है मिल करके ये तैयार कर रखा है, चलाया हुआ है 1962 से लेकर फेडरल रिपब्लिक ऑफ जर्मनी की हेल्प से। और जो करसोग और यहाँ पर और जो हमारा आ, कमांद और सिनोग है वहाँ पर सिचुएटेड है fodder development centre, Chinog and Kamand में फोडर डेवलपमेंट सेंटर है। और कमांद और करसोग में cattle jersey farm, jersey farm cattle development centre भी है कमांद एंड करसोग में। और चक्कर में है milk processing unit, milk processing unit कहाँ है? चक्कर में है। रैबिट फार्म नगवाइन में। और नगवाइन में और क्या था? रैम ब्रीडिंग सेंटर, जो शीप ब्रीडिंग सेंटर थे हिमाचल में वो एक कहाँ है? नगवाइन में। एप्पल कंसंट्रेशन प्लांट है जडोल में, apple concentration plant at Jadol. और गुमा और द्रंग में माइंस भी है। और जो फिश है उसमें ये हमारी है यहाँ माश माशीर ट्राउट उहुल में है, बरोट, लेगहॉर्न हेन मुर्गियाँ जो है लेगहॉर्न टाइप की पाली जाती है।
फिर और है यहाँ का kamlagarhfort, constructed, construction started by Harisen, Harisen ने ये स्टार्ट किया था और जो surajsen है उसको कंप्लीट करता है। surajsen इसको कंप्लीट करता है 1625 में, इसकी फोर्टिफिकेशन की जाती है। और फिर संसार चंद कांगड़ा का राजा बनेगा, वो इसके ऊपर अटैक करेगा और अलॉन्ग विद कंस्पायर करेगा ये जो दो वजीर हो गए, दो जनरल हो गए, उनके साथ ही कंस्पायर करता है, मुरली एंड मानकू। मुरली एंड मानकू के साथ कंस्पायर करके इस फोर्ट को जीतना चाहता है, बट इसको जीत नहीं पाया था विद द एफर्ट्स ऑफ वजीर भागू, और ईश्वरी सेन को जो था ये बंदी बना करके ले जाता है। फिर बाद में जनरल वेंचुरा जब अटैक करेगा 1940 में, कहीं 1941 भी बता रखा है इसको, ये एक ही बात है। 1940 में अर्लियर उनको फेलियर देखने को मिले थे। पहले नवनिहाल सिंह, अ, अटैक करता है, उस टाइम तो नहीं जीत पाए थे। फिर जनरल जो वेंचुरा है वो इसके ऊपर अटैक करेगा नाइनटीन, अ, फोर्टी, अ, एटीन फोर्टी में, नाइनटीन फोर्टी नहीं, एटीन फोर्टी में, 1840 में जो है वो इसको kamlagarhfort को जीत लेते हैं। फिर 1845 में इसको वापस दिया जाता है, बलबीर सेन इसको लिबरेट करवाएगा 1845 में। और फिर उसके बाद 9 मार्च 1846 में किसके अंडर जाएगा दोबारा से, ब्रिटिशर्स के अंडर। फेमस यहाँ के जो आर्ट एंड कल्चर में फेस्टिवल है, टेंपल अगर आप देखेंगे भूतनाथ का है, और श्यामा काली टेंपल है जो कि श्याम सेन बनाएगा। भूतनाथ का जो मंदिर है अजबर सेन बनाएगा।
श्यामा काली है जिसको कि टारना माता के नाम से भी जाना जाता है, वो श्याम सेन ने बनाया। और त्रिलोकीनाथ पंचवक्त्रा, त्रिलोकीनाथ पंचवक्त्र जो टेंपल है उसको सिद्ध सेन बनाएगा। पराशर टेंपल को बान सेन बनाएगा, पराशर टेंपल को बान सेन बनाएगा। और यहाँ की जो फेमस ये टेंपल देखने को मिलते हैं भूतनाथ का है, जिसमें कि शिवरात्रि के दिन रात को पूजा अर्चना की जाती है। गुरु और जो चेला होता है उनके बीच में कमिंग जो ईयर है उसका फ्यूचर को प्रेडिक्ट किया जाता है। भूतनाथ पराशर टेम्पल, ये पेगोडा स्टाइल में बना हुआ है पराशर टेम्पल, है ना, बानसेन के द्वारा बनाया गया है। तो पेगोडा जानते हैं ना आप, जिसकी छत के ऊपर छत होती है, इस तरह की बनी हुई होती है इसकी जो आर्किटेक्ट है। तो ये जो है पेगोडा स्टाइल में बना हुआ है जो हमारा पराशर वाला टेम्पल है। और यहाँ के फेमस जो फेस्टिवल है वो मंडी की शिवरात्रि है ना, जो कि वहाँ के मंडी का जो ये हमारा शिवरात्रि है वो वहाँ मनाई जाती है। सात दिन तक के लिए फेस्टिवल चलता है। चीफ जो डाइटी है वो माधव राव है, माधव राय है। इनकी जो है वो जलेब निकाली जाती है, माधव राय की जो जलेब है। वैसे माना जाता है कि जो ये मंडी की शिवरात्रि है this was started by the Ajbar Sen. Ajbar Sen Mandi town को भी फाउंड करेगा और ये वहाँ की जो शिवरात्रि है उसको ये स्टार्ट करेगा। फिर बाद में आ, कहते जो है इसने वहाँ जो इसकी वाइफ है सुल्ताना देवी, वो त्रिलोकीनाथ का मंदिर बनाएगी, ये भूतनाथ का मंदिर बनाएगा। और जब ये जो फेस्टिवल है वो स्टार्ट किया जाता है तो वहाँ भूतनाथ मंदिर में जो है पूजा अर्चना की जाती है। बट ये surajsen के टाइम से, surajsen क्या करता है, इसके जो अठारह कहते बेटे थे, यही जिसने kamlagarhfort भी बनवाया था, और ये दमदमा पैलेस जो है मंडी का, जहाँ पर जो सिद्ध सेन ने है अपना दामाद कहाँ का, बंगाल का राजा कौन था, बंगाल का राजा पृथ्वीपाल जो था उसको उसमें दफनाया था उसने। तो कहते हैं इसने जो ये दमदमा पैलेस है मंडी का, ये भी बनाया था, और इसके अठारह बेटे थे, उन सबकी डेथ हो जाती है। तो इसने बाद में जो है एक मूर्ति बनाई माधव राय की, है ना, और उसको ही उनकी जो जलेब है तब से लेकर शिवरात्रि के मेले में वो निकाली जाती है। तो समवेयर लिखा हुआ होगा कि the Shivratri of Mandi was started by Suraj Sen. तो स्टार्ट तो उसको अजबर सेन ने करवाई थी, क्योंकि उसने भूतनाथ मंदिर भी बनाया और मंडी टाउन का वो फाउंडर भी होता है। ये जो माधव राव की जलेब है ये कब से निकलती है, during the time of Suraj Sen. तो ये मंडी का जो शिवरात्रि मेला है अब इंटरनेशनल फेयर है, जितने भी वहाँ साथ के जो देवता देवी देवता है वो इसमें शिरकत करते हैं। और उसके साथ जो और वहाँ फेस्टिवल है, एक माहूनाग मेला लगता है। माहूनाग मैंने बताया कर्ण के, जो राजा कर्ण थे, जो महाभारत का एक पात्र था, उनका जो है अवतार इनको माना जाता है। और एक कामाक्षा देवी मंदिर में लगता है काब मेला। ये जो कामाक्षा देवी का मंदिर है इसमें काब मेला मनाया जाता है। ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद, वर्ल्ड वॉर को ख़त्म करने के उपलक्ष्य में ये जो मेला है वो मनाया गया था। और करसोग के ममेल में एक मामेल मेला लगता है।
और नलवाड़ मेला लगता है सुंदरनगर और भंगरोटू में। सुंदरनगर और जो भंगरोटू है वहाँ पर नलवाड़ मेला भी मनाया जाता है। तो ये जो है ये यहाँ के फेयर्स एंड फेस्टिवल हैं जो मंडी के देखने को मिलते हैं। और जो ये करसोग वाला रीजन है, करसोग और सिराज वाला रीजन है, यहाँ पर एप्पल कल्टीवेशन भी की जा रही है। और मैंने आपको बताया जो एक तो यहाँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने की बात हो रही है, और जो नई राहें नई मंजिलें हैं उसके तहत यहाँ क्या बनाया जा रहा है, शिवधाम जंजैली को इको टूरिज्म के लिए डेवलप किया जा रहा है। और मंडी का शिवधाम जो हरिद्वार की तर्ज पर गंगा आरती जैसे होती है उस टाइप से जो हम इसको एक शिवधाम के नाम से भी, मंडी को हिमाचल की छोटी काशी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये हमारा मंडी के बारे में, इसकी इकॉनमी के बारे में है। और हमने Geography देखी और यहाँ की जो फेमस पर्सनैलिटी है वो एक नाम आता है ठाकुर करण सिंह, ठाकुर करम सिंह, करण सिंह नहीं करम सिंह, ठाकुर करम सिंह। ये जो हमारी टेरिटोरियल काउंसिल बनी थी जब डॉक्टर I S Parmar पहली बार चीफ मिनिस्टर बनेंगे, उसके बाद हिमाचल को यूटी बनाया जाता है और 1957 में इसको टेरिटोरियल काउंसिल बनाया जाता है। तो उसके जो हेड है वो कौन बनते हैं, ठाकुर करम सिंह। ठीक है, एक ये नाम आता है। दूसरा और कोई जो फेमस पर्सनैलिटी है यहाँ की जो प्रेजेंट में है, ये जयराम ठाकुर जी हैं, पंडित सुखराम जी यहाँ के टेलीकॉम मिनिस्टर भी वो हिमाचल से रहे हैं। और जयराम ठाकुर जी हैं जो कि एक्स चीफ मिनिस्टर हैं हिमाचल प्रदेश के, और एक कंगना रनौत है। बस ये दो चार नाम हैं जो मंडी से आते हैं। फिर इसके बाद जो है now history. History मैं पहले मंडी की आपको बताऊंगा सुकेत से पहले। वैसे पहले जो फाउंड है वो सुकेत किया जाता है 765 के आसपास, लगभग एट्थ सेंचुरी में जो है वो सुकेत है। सुकेत की जो नींव है वो रखी जाती है, जिसको कि सुक्षेत्र या सुके सुक्षेत्र के नाम से 765 ईस्वी में इसकी जो नींव है वो रखी जाती है। इस, इसको बताने से पहले हम बात करेंगे मंडी के बारे में, है ना। ये जो सुकेत है ये 765 में जो फाउंड किया जाता है, सेन ये राजाज होते हैं। और ऐसा माना जाता है कि लगभग 1330 में मंडी वाली जो History मैं बाद में बताऊंगा इसके बारे में, 1330 एडी में लगभग 765 एडी में क्या फाउंड किया जाता है, सुकेत। और लगभग ये वाला जो टाइम आता है, यहाँ जो राजा है वो आता है मंडी का राजा, सुकेत का राजा बाहुसेन, साहुसेन। साहुसेन कहाँ का रूलर आएगा, इसका भाई होगा बाहुसेन। ये दोनों भाई आपस में लड़ जाते हैं। सुकेत जैसे भी फाउंड किया होगा, जैसे भी उसकी नींव रखी होगी, तो यहाँ पर सात सौ पैंसठ के बाद लगभग पाँच छः सौ साल के बाद इस टाइम में इनका बंटवारा हो जाता है। किस बात के लिए बंटवारा हो जाता है? ये जो बाहुसेन है ये किसका रूलर, ये जो बाहुसेन था ये कौन है? बाहुसेन था इसका साहुसेन का भाई। साहुसेन खुद मंड, सुकेत को ही कंटिन्यू करता है और ये जो इसका भाई था ये लड़ करके कुल्लू भाग जाता है। कुल्लू भागेगा और मैंगलोर में रहेगा। ये जो बाहुसेन है वो कहाँ रहेगा? मैंगलोर में। तो ये ही जो बाहुसेन है ये अलग से एक डायनेस्टी की नींव रखेगा, एक अलग से स्टेट फाउंड करेगा, जिसको कि बाद में जाकर के मंडी का नाम है वो दिया जाता है। तो यहाँ पर लगभग पंद्रह सोलह जो राजाज हैं मंडी के, आपने इनके बारे में देखना है। बाहुसेन आएगा, बाहुसेन के बाद करचन सेन, करचन सेन आएगा, करचन सेन के बाद जो है बान सेन आएगा, रियल फाउंडर माना जाता है इसको आ, मंडी का। बान सेन के बाद आएगा दिलावर सेन, इसके टाइम में सिकंदर अटैक करेगा। माना जाता है कि सिकंदर के अटैक हुए थे, बट वो तो बहुत पहले थे, इस टाइम कैसे हो सकते हैं सिकंदर के जो अटैक है। दिलावर सेन, लास्ट होगा जोगिंदर सेन, यहाँ होगा भवानी सेन, भवानी सेन से पहले होगा विजय सेन, इससे पहले होगा बलबीर सेन, जालिम सेन, यहाँ आएगा अजबर सेन। दिलावर सेन के बाद अजबर सेन आएगा, अजबर सेन के बाद आएगा साहिब सेन, surajsen, हरि सेन भी होता है इसका बाप बीच में ना, बट उसका मैं नाम नहीं लिख रहा हूँ ज़्यादा। surajsen के बाद आएगा गुरसेन, गुरसेन नहीं, इसके बाद ना श्याम सेन है पहले, श्याम सेन, गुरसेन, फिर आएगा सिद्ध सेन, सिद्ध सेन के बाद आएगा सुरमा सेन, सुरमा सेन के बाद आएगा ईश्वरी सेन। ये रूलर आपको यहाँ के मंडी के देखने हैं। बाहु सेन, करचन सेन, बान सेन, दिलावर सेन, अजबर सेन, साहिब सेन, surajsen और श्याम सेन, गुरसेन, सिद्ध सेन, सुरमा सेन, ईश्वरी सेन, जालिम सेन, बलबीर सेन, विजय सेन, भवानी सेन एंड जोगिंदर सेन। ये जो है यहाँ के रूलर बने गए। तो हमने देखा कैसे जो ये सेन डायनेस्टी है इसकी नींव रखी गई थी किसके द्वारा, बाय द सुकेत जो रियासत की नींव है। और उसके बाद बहुत पीढ़ी में पाँच छः सौ साल बीतने के बाद जो दो भाई है वो आपस में लड़ेंगे और यहाँ का जो राजा बाहु सेन है ये भाग करके कहाँ चले जाएगा, कुल्लू के मैंगलोर, कुल्लू के ही मैंगलोर भाग के चले जाएगा और वहीं पर रहता है। लगभग आठ दस जो पीढ़ियां हैं इसकी वो यहीं निकल जाती हैं। कुल्लू के जो मांगल में है इसकी आठ दस जो पीढ़ियां हैं वो यहीं मैंगलोर या मगन मंगलान भी बोलते हैं इसको, वहीं पर इसकी जो आठ दस पीढ़ियां हैं वो वहीं निकल जाती हैं। और लगभग ग्यारह पीढ़ियां बताई गई है। फिर कहते हैं जो एक करचन सेन है ये इसका ग्यारहवीं पीढ़ी में एक रूलर आता है और इसकी जो है वो वहाँ किसी राणा के साथ इसकी जो है वो लड़ाई हो गई थी, वहाँ कुल्लू के किसी राणा के साथ लड़ाई हो गई थी और ये उसी लड़ाई में मारा गया था। इसकी कुल्लू के राणा के साथ लड़ाई में डेथ हो जाती है किसकी, करचन सेन की। और जब इसकी डेथ हो जाएगी तो जो इसकी वाइफ थी वो प्रेग्नेंट थी और वो प्रेग्नेंट होती है और वहाँ से भाग जाती है। कहाँ, ये जहाँ उसका जो सियालकोट, शिवकोट के नाम से भी जाना जाता है, वो सियालकोट की ओर चल पड़ती है जहाँ की उसके फादर का घर था। और रास्ते में जब ये जा रही होती है कहते तो she deliver a baby boy under the tree बान, ये जो बान, बान का पेड़ होता है उसके नीचे उसने जो एक बच्चे को है वो जन्म दिया जिसका नाम क्या रखा गया, बान सेन। तो ये जो बान सेन था ये ही आगे जा करके रियल जो फाउंडर है वो माना जाएगा। वैसे तो किसने करी सुकेत जो मंडी जो रियासत है इसकी नींव किसने रखी, बाहु सेन ने, बट जो रियल फाउंडर है वो किसको माना जाएगा, बान सेन को। अब जो ये बान सेन है ये कहते हैं जो एक किल्टी एरिया पड़ता था वहाँ, उसका एक जो चीफ था वो आते जाते जो राहगीर होते थे, जो लोग पासर बाय जा रहे हैं उनके ऊपर ये अटैक करता रहता था और इसीलिए जो है इसने उसको मार दिया, उसका वध कर दिया और उसके बाद ये एरिया उसने अपने में मिला दिया। और फिर जो बान सेन है इस किल्टी के राणा को मार करके अपनी जो कैपिटल है वो कहाँ बनाता है, भ्यूली में।
भ्यूली को ये अपनी कैपिटल बनाएगा and he was the founder of, real founder of Suket. तो इसको जो है सुकेत का रियल फाउंडर माना जाता है और भ्यूली में ये अपनी कैपिटल बनाएगा। और वहाँ बाद में जो है इसने पराशर का जो मंदिर है, पराशर टेंपल है, जो कि पैगोडा स्टाइल में जिसके हम अभी भी बात कर रहे थे, वो बानसेन के द्वारा बनाया जाता है। फिर उसके बाद आता है दिलावर सेन। दिलावर सेन आएगा। दिलावर सेन में बुक में लिखा गया कि सिकंदर लोधी ने इसके टाइम अटैक किए थे, सिकंदर धार जो है इस टाइम जो सिकंदर लोधी ने, बट ये बात कहीं ना कहीं गलत है कि इस टाइम तो सिकंदर लोधी कितने 326 में हुए थे, है ना। ये वाला जो टाइम पीरियड है वो कहीं मैच नहीं करता है। तो दिलावर सेन के टाइम में ऐसा बताया गया है कि सिकंदर ने अटैक किया था, बट इस बात को नहीं माना जाता है। और उसके बाद जो दिलावर सेन के बाद है वो अगला रूलर अजबर सेन आता है, जिसने कि मंडी टाउन की नींव रखी and he is the founder of Mandi. Mandi देखो एक रियासत है, एक मंडी टाउन है। मंडी रियासत का फाउंडर कौन था? बाहू सेन। रियल फाउंडर कौन था? बान सेन। और मंडी टाउन का अपने जो टाउन में है उसका फाउंडर देखो ना, जैसे ये मंडी तो पूरा जिला है, मंडी एक पर्टिकुलर एक प्लेस भी है ना, तो उसका फाउंडर था अजबर सेन। तो इसने अजबर सेन ने मंडी टाउन की नींव रखी and he started the Shivratri. Shivratri जो थी वो भी इसने यहाँ से स्टार्ट करवाई और मंडी की जो नींव है इसके द्वारा रखी जाती है। और इसने bhootnathtemple भी बनाया। इसने वहां पर क्या बनाया? bhootnathtemple भी बनाया। और इसकी जो वाइफ थी उसने त्रिलोकीनाथ मंदिर बनाया। त्रिलोकीनाथ जो मंदिर है वो इसके द्वारा बनाया गया, ठीक है। ये अजबर सेन के टाइम हुआ। फिर उसके बाद आता है साहिब सेन। ये कुल्लू, जो साहिब सेन था कुल्लू के राजा जगत सिंह के साथ ही ट्रीटी करता है। और जो वजीरी लकसारी है वो जयचंद, क्योंकि इन्होंने क्या किया था मिलकर के वजीरी लकसारी के राजा जयचंद को हराया और इसका जो एरिया है सराज मंडी तक के लिए फैला हुआ था। कुल्लू की हमने सात वजीरी करी थी ना, जिसमें लक, लकसारी वजीरी थी, वजीरी पेरोल, वजीरी लक महाराज और वजीरी रूपी, वजीरी सिराज, वजीरी लाहौर, वजीरी बंगाल, ये जो हमने वजीरियां देखी थी, तो ये जो है वो कहाँ तक के लिए ले जाता है अपनी, अपना एरिया सराज मंडी वाला जो रीजन है वहां तक के लिए स्प्रेड करेगा। लकसारी के रू-, रूलर को इसने हराया और सराज का जो एरिया है वो मिला देता है अपने रूल में। फिर उसके बाद surajsen आ जाएगा। surajsen का क्या होगा, इसके 18 बेटे होंगे, उनकी इसके लाइफ टाइम में ही डेथ हो जाएगी।
लाइफ टाइम में ही इसकी डेथ हो जाएगी। surajsen से पहले जो है वो नाम मैं बता रहा था हरिसेन का। हरिसेन का ज़्यादा कुछ नहीं है, इसने कमलागढ़ जो फोर्ट है उसको बनाना स्टार्ट किया था और उसके बाद surajsen के अठारह जो बेटे हैं उनकी सबकी डेथ हो जाती है और जब उन सबकी डेथ हो जाएगी तो ये एक जो मूर्ति है वो बनाएगा माधो राय की। माधो राव की एक जो आइडोल है वो बनाई जाती है और माधो राव की जो जलेब है वो निकाली जाती है मंडी की शिवरात्रि के लिए। अभी भी जो चीफ डाइटी, जैसे आपने देखा ना कुल्लू का दशहरा होता है उसमें चीफ डाइटी कौन होती है? हम्म, रघुनाथ जी होते हैं। और वैसे ही यहाँ पर भी है। पूजा अर्चना कहाँ की जाती है? भूतनाथ के मंदिर में। बट जो चीफ डाइटी है वो इसकी कौन है? और वो है माधोराव। तो माधोराव की जो जलेब है तब से निकाली जाती है। और surajsen ने यहाँ का जो दमदमा महल है मंडी का वो भी बनाया और जो इसने वो चांदी की मूर्ति बनाई थी उसका नाम माधोराव रखा। और तब से जो है यहाँ मंडी की शिवरात्रि में ये जो माधोराव है इनकी जलेब निकाली जाती है। फिर उसके बाद आता है श्याम सेन। surajsen के बाद कौन आएगा? श्याम सेन। श्याम सेन ने क्या किया? इसने जो है यहाँ पर ये रिलीजियस टाइप का था, ये बनारस, जगन्नाथ जो ऐसी जगह में है ये विजिट करता था और इसने श्यामा काली का मंदिर बनाया टारना हिल्स में। आज भी इसको टारना देवी का मंदिर के नाम से, धार टारना भी है ये, धार टारना देवी में जो है इसने श्यामा काली का मंदिर बनवाया था। फिर उसके बाद गुरुसेन आएगा। इसने जगन्नाथ से भगवान की मूर्ति लाया और कुल्लू के राजा के साथ भी इसने ट्रीटी करी थी और कांगड़ा के राजा के साथ हटोली में युद्ध भी हुआ था इसका। फिर सिद्ध सेन है, अगेन सिद्ध सेन भी इंपॉर्टेंट रूलर रहेगा। गुरु गोविंद सिंह जी इसके टाइम आए थे, जिनको कि कुल्लू के राजा राज सिंह ने सुल्तानपुर में बंद किया था। गुरु गोविंद सिंह जी को सुल्तानपुर में वहाँ के राजा राज सिंह ने, कुल्लू के राजा राज सिंह ने उनको बंदी बना करके रखा था और कहते हैं अपनी जो मिरेकल पावर की वजह से गुरु गोविंद सिंह जी लिबरेट हो गए थे। और वो कहाँ रहते हैं? सिद्ध सेन के पास रहते हैं। इसने बड़ी जो आओ भक्त है उनकी करी थी और इसने गुरु जी ने इसको ब्लेसिंग दिया कि मंडी को जब लूटेंगे तो आसमानी गोले छूटेंगे। इसीलिए कहते हैं जो मंडी है वो हमेशा इनविजिबल रहेगा। ये सिद्ध सेन को जो ब्लेसिंग है गुरु गोविंद सिंह जी का था और इसीलिए बाद में जो इन्होंने इस सिद्ध सेन ने है इसने एक तो क्या बनाया, सिद्ध गणेश जो टेम्पल है, सिद्ध गणेश टेम्पल, और ये जो त्रिलोकीनाथ है पंचवक्त्र मंदिर है, वैसे ये त्रिलोकीनाथ पंचवक्त्र मंदिर है। जो पंचवक्त्र मंदिर है त्रिलोकीनाथ तो सुल्ताना देवी ने बनवाया था। ये जो पंचवक्त्र मंदिर है ये भी इस सिद्ध सेन के द्वारा बनाया जाता है। और मियाँ जो जिप्पू है ये इसका एक मंत्री था।
और इसने एक मंडी में सुरखपुर फोर्ट भी बनाया, सिद्ध सेन ने सुरखपुर फोर्ट। और अपना दामाद जो पृथ्वीपाल था बंगाल का, उसका वध किया और उसको मंडी के दमदमा पैलेस में उसने उसको दफनाया था। बघा, बंगाल का जो रूलर था पृथ्वीपाल, उसका भी इसने वध किया था। सो ये सिद्ध सेन ने क्या क्या करता है सिद्ध सेन, एक तो अपने जो दामाद है, दामाद है बंगाल के पृथ्वीपाल को, उसको दफनाता है और ये सिद्ध गणेश का मंदिर बनाएगा, पंचवक्त्र का मंदिर बनाएगा, सुरखपुर का जो फोर्ट है वो इसके द्वारा बनाया जाता है। और मी, जो मियाँ जेपू है वो इसका एक नाजायज भाई था वैसे तो, और एक ये महामंत्री जो है इसकी स्टेट में उसका इसको स्टेटस मिला था। और गुरु गोविंद सिंह जी हैं इसके टाइम वो आए थे जब वो कुल्लू से लिबरेट होकर के राज सिंह के टाइम में जो उनको सुल्तानपुर में जब बंदी बना करके रखा था तो वो यहाँ इसके टाइम में आए थे। फिर उसके टाइम सुरमा, इसके बाद सुरमा सेन आता है। सुरमा सेन की ज्यादा कोई बातें नहीं है, बताया जाता है कि इसने चुप रहना वरदान है, है ना, कि ये जो चुप रहना वरदान है, इसने ज्यादा लोगों के साथ पंगे नहीं लिए, इसका प्रिंसिपल था चुप रहना, है ना, द पॉलिसी ऑफ पीस, इसने जो पॉलिसी ऑफ पीस है ये चलाया था, चुप रहना एक वरदान है, ये इसके द्वारा ये जो प्रिंसिपल है इस पर ये काम करता था। फिर उसके बाद ईश्वरी सेन आएगा। ईश्वरी सेन का आपने बताया इसके टाइम में कांगड़ा का राजा संसार चंद होगा और वो इसके ऊपर अटैक करेगा, कांगड़ा फोर्ट को जीतना चाहेगा। वहां के जो दो जनरल हैं वो हो गए मुरली और मानकू, इनकी जो जनरल की हेल्प से इसने कॉन्स्पायर किया और kamlagarhfort को जीतना चाहा, बट इसमें ये जो है अपनी मंशा पूरी नहीं कर पाया। विद्ध वजीर भागू की जो है उसको नहीं ये कांगड़ा kamlagarhfort को एनेक्स कर पाता है और उसके बाद ईश्वरी सेन को बंदी बना करके लाएगा और इसको कहाँ डाल देगा, ये जेल में डालेगा। और नदौन में बारह साल तक के लिए लगभग इसको जेल में रखा जाता है। और जब ये लिबरेट होता है तो जो मंडी है वो बांट करके आधा इसने कुल्लू को दे दिया था, सुकेत को दे दिया था, अपने पास रख लिया। और बाद में जब गोरखाज इनकी जो वॉर होगी, एंग्लो जो गोरखा और संसार जंग की लड़ाई जब महल मौर्य की होगी, उसके बाद जो ईश्वरी सेन है इसको बारह साल के बाद गोरखे लिबरेट करते हैं नदौन से। और उसके बाद अठारह सौ नौ में ज्वालामुखी की ट्रीटी के बाद बीस में अठारह सौ नौ के बाद जो दोबारा से गोरखाज हार जाएंगे और ये जो है रंजीत सिंह फिर से इसको ईश्वरी सेन को एक नजराना जो है टैक्स देना पड़ता था, किसको, सिखों को, after the battle of, after the treaty of Jwalamukhi. Jwalamukhi की ट्रीटी के बाद इसको जो है उनको, अ, सिखों को एक नजराना है वो देना पड़ता था। और 1815 में जो ये टैक्स था इसको बढ़ा दिया जाता है। इसका भाई जब जो जालिम सेन है वो बनता है और वो वहाँ गया हुआ था, जो लाहौर है वो जब जाता है अपना आग, अगला जो रूलर बनने के लिए, क्योंकि महाराजा रंजीत सिंह से इसको परमिशन लेनी थी, फिर इसको बढ़ाया जाता है। सो ये जो सारा है वो this was all happening during the time of Ishwari Sen. फिर उसके बाद जालिम सेन बनेगा। जालिम सेन का ज़्यादा कुछ नहीं बताया गया है इसके टाइम में। ये पहले ईश्वरी सेन से लड़ा था और उस टाइम इसने जो कांगड़ा के कांगड़ा के रूलर से हैं वो हेल्प लिया था। कांगड़ा में जाकर के इसकी जब ईश्वरी सेन के साथ लड़ाई हुई थी तो ये जाकर के कहाँ छुपा था, कांगड़ा में। ये जालिम सेन के टाइम होता है। फिर जालिम सेन के बाद जो है वो बलबीर सेन अगला रूलर बनेगा। बलबीर सेन एटीन जो 1839 में है जब इसकी डेथ हो जाएगी महाराजा रंजीत सिंह की, महाराजा रंजीत सिंह की डेथ हो जाएगी तो उसके बाद जो उनका बेटा है नौनिहाल सिंह वो इसके ऊपर अटैक करेगा। कुल्लू, सुकेत और मंडी इनके ऊपर अटैक करेगा। जब तक कि उसने तिब्बत के ऊपर अटैक करना था उससे पहले इनके ऊपर भी अटैक करता है। और बाद में 1840 में जो जनरल वेंचुरा था वो kamlagarhfort को भी जीतता है, मंडी को भी जीतता है और मंडी, सुकेत और कुल्लू ये सिखों के अंडर आ जाते हैं। और उसके बाद इसको पकड़ करके बलबीर सेन को बंदी बना करके कहाँ लिया जाता है, गोविंदगढ़ फोर्ट में। ये गोविंदगढ़ फोर्ट कहाँ था, लाहौर में। तो इसको बलबीर सेन को यहाँ से बंदी बना करके लाहौर के गोविंदगढ़ फोर्ट में इसको बंदी बना करके रखा जाता है। और जब दोबारा से नौनिहाल सिंह के बाद जो शेर सिंह है वो लाहौर का महाराजा बनेगा, वो इसको लिबरेट करता है 1845 में। 1841 में इसको बंदी बना करके ले गए थे और 1845 में जो शेर सिंह है वो इसको लिबरेट करेगा। और जो कांगड़ा फोर्ट था वो भी, कांगड़ा फोर्ट नहीं सॉरी kamlagarhfort, ये भी इसको वापस दे दिया जाता है बलबीर सेन को। फिर इसके बाद बलबीर सेन की भी डेथ हो जाएगी और इसका जो छोटा बेटा है वो कौन बचता है, विजय सेन बचता है। और एक वजीर था वजीर गसाऊं, ये जो वजीर गसाऊं था उसको इसकी हेल्प करने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन रन करने के लिए काउंसिल बनाई गई, जिसका हेड कौन था, वजीर गसाऊं। ये जो वजीर गसाऊं था ये इसका चेयरमैन होता है to help the help the Vijay Sen in administration. Vijay Sen को एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए इसने गसाऊं जो वजीर है उसको यहाँ पर रखा था इसकी देख रेख में। और इस टाइम इन्होंने बड़े सारे जो रिफॉर्म्स लिए, जैसे विडो जो मैरिज है उसको कंटिन्यू करना है, फोर्स जो मैरिज थी उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया, फोर्स फोर्स मैरिज को बैन बैन कर दिया जाता है और जो विडो मैरिज है उसको कंटिन्यू किया जाता है। ये किसके टाइम में हो रहा था, विजय सेन के टाइम में। और 1877 में इसने जो ब्यास नदी के ऊपर सस्पेंशन ब्रिज बना हुआ है, पूछा गया है ये लाइन में एक बार, 1877 में ये जो विजय सेन है इसने जो सस्पेंशन ब्रिज बना हुआ था ये भी इसने बनाया ब्यास नदी के ऊपर। और दूसरा इसने दिल्ली दरबार 1877 का जो दिल्ली दरबार हुआ था वो उसमें भी इसने पार्टिसिपेट किया था। तो ये जो 1877 का विक्टोरिया पुल है ये इसके द्वारा बनाया गया था और दिल्ली दरबार में भी ये पार्टिसिपेट करता है। तो ये सारा विजय सेन के टाइम में हुआ। फिर उसके बाद आएगा भवानी सेन। भवानी सेन के टाइम में आप देखेंगे 1905 में ये प्रिंस ऑफ वेल्स लाहौर आया था, उससे मिलने ये जाता है। प्रिंस ऑफ वेल्स से मिलने के लिए कहाँ जाएगा? लाहौर जाएगा। और उसने दरबार हॉल बनाया। दरबार हॉल ये मंडी में बनाएगा 1906 में, 1906 में दरबार हॉल इसने मंडी में बनाया। और 1909 में सरदार शोभा सिंह जो है ये आ, सरदार शोभा सिंह इस आ, इसका नाम था सरका घाट का था ये शोभा राम। शोभा राम जो है वो एक विद्रोह करता है। सरका घाट का जो शोभा राम है ये विद्रोह करता है राजा के अगेंस्ट। फिर बाद में जो है इस विद्रोह को सप्रेस किया गया था with the help of British. British की हेल्प से इसको सप्रेस कर दिया जाता है। और ये 1911 का जो दरबार होता है उसमें भी इसने पार्टिसिपेट किया था। ये सारा भवानी सेन के टाइम हुआ। और ये जो सत्याग्रह है ये हम देखेंगे बाद में। फिर लास्ट जो रूलर है वो जोगिंदर सेन आता है, जिसको कि क्या नाम दिया जाता है, सुकेत सत्याग्रह भी इसके टाइम में हुआ। सुकेत सत्याग्रह हमने देखा, सुकेत सत्याग्रह में जब ये जो राजा है जो अब हिमाचल में सत्ता परिवर्तन हो रहा था तो पंडित पद्मदेव है वो लगभग शिमला से चलते हैं और इनके साथ पचास लोग अप टू जब तक के लिए कि मंडी पहुँचते पचास हजार सुकेत इन्होंने पहुँचना था, पचास हजार लोग इनके साथ जुड़ जाते हैं। और राजा जो इतने लोगों को देख करके हैं वो अपनी जो अपनी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो हैंड ओवर कर देता है। पंद्रह अप्रैल 1948 में जो ये मंडी है वो भी किसका पार्ट बन जाता है, वो भी मंडी का, ये भी हिमाचल प्रदेश का एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट है। सुकेत और मंडी को जोड़ करके हमने एक अलग से जिला बनाया। So this is all about the history of state of Mandi. ये मंडी की हमने बात करी, सुकेत का जो है इसके बारे में हम कल देखेंगे। तो हमने अभी तक के लिए देखा कि कैसे जो इसकी हिस्ट्री है वो स्टार्ट होती है मंडी की, जिसमें कि लगभग 1330 एडी के आसपास, और ये जो बानसेन का टाइम है ये बताया गया है, बानसेन का नहीं, लगभग इसकी जो फॉर्मेशन है वो 1365 में बताई गई है। 1365 एडी में कहता है ये जो है वो नींव अलग से रखता है। बाहुसेन और जो साहुसेन है ये आपस में लड़ते हैं और जो बाहुसेन है वो भाग करके मैंगलोर चले जाएगा कुल्लू, और वहीं पर रहता है। वहां रहने के बाद से जो है वो बाद में इसकी ग्यारह पीढ़ियां वहीं बीतती जाती है। ग्यारह पीढ़ी के बाद जो इसका करचन सेन है, जिसकी कि वहाँ एक लोकल राणा से लड़ते हुए डेथ हो गई थी और जो इसकी प्रेग्नेंट रानी थी वो कहाँ भाग जाती है कि वो भागती है अपने फादर के घर की ओर और, वहाँ पर कहते हैं she delivered a baby boy और उसका नाम बानसेन रखा। और बानसेन जो है भ्यूली को अपनी कैपिटल बनाता और इसने पराशर का जो टेंपल है वो भी बनाया था। और एक जो मॉडर्न फाउंडर है इसने किल्टी के राणा को मारा था क्योंकि वो पासर बाई को उनको वो लूटता रहता था। और इस तरह से जो है ये रियल फाउंडर उसका माना जाता है। बिलावर सेन हमने देखा कि इसके टाइम ऐसा बताया गया अलेक्जेंडर ने अटैक किया था, बट ये बात एक मिथ साबित होती है। फिर अजबर सेन आता है और अजबर सेन क्या करेगा, वो मंडी टाउन की नींव रखेगा, मंडी टाउन की नींव रखेगा और भूतनाथ का मंदिर भी बनाएगा और त्रिलोकीनाथ का जो मंदिर है वो कौन बनाएगी, सुल्ताना देवी है। और इसने यहाँ की जो शिवरात्रि है वो भी स्टार्ट करवाई थी। फिर उसके बाद आता है हरिसेन, ये साहिब सेन। साहिब सेन के टाइम में क्या हुआ था, इसने की जो है वो जगत सिंह के साथ ट्रीटी करी थी और लक्सारी वाला जो एरिया है वो सिराज तक के लिए जीत के लेके गया था। फिर हमने बात करी हरिसेन की, ये kamlagarhfort स्टार्ट कर रहा था बनाना, which was completed again in sixteen fifteen twenty six by the by the surajsen. और इसके अठारह जो बेटे थे वो उनकी इसके लाइफ टाइम में ही डेथ हो गई थी। और इसका एक जो चांदी का आइडोल है वो बनाया जाता है जिसका नाम क्या रखा जाता है, माधो राय। तो ये surajsen के टाइम हुआ। और जो बाद में इसने डमडमा जो पैलेस है वो भी, डमडमा जो वहाँ का महल है वो भी इसने बनाया था। और जो माधो राय की जलेब है तब से शिवरात्रि मेले में वो निकाली जाती है। और उसके बाद है, आता है surajsen के बाद आता है श्याम सेन। ये जो श्याम सेन है इसके टाइम में क्या हुआ था, इसने टारना माता का जो मंदिर है, श्यामा काली का मंदिर है टारना हिल्स में, वो इसने बनाया था। फिर गुरसेन आता है, गुरसेन के टाइम में क्या हुआ था, हम्म हाँ, जगन्नाथ की जो इमेज है ये लेके आया था। और फिर उसके बाद आता है सिद्ध सेन। सिद्ध सेन ने क्या किया था, इसने बंगाल का जो रूलर था उसको अपने दामाद को इसने वध किया था और वहाँ के जो दमदमा पैलेस है उसमें इसको दफनाया था। इसने सूरतपुर का फोर्ट बनाया और सिद्ध गणेश का मंदिर भी बनाया और पंचभक्त का मंदिर भी बनाया। गुरु गोविंद सिंह जी है इसके टाइम यहाँ विजिट करते हैं। और एक वजीर था जिसका नाम था मियाँ जंगी, ये फेमस जो वजीर वजीर है उस सिद्ध सेन के टाइम का था। फिर सुरमा सेन आता है। सुरमा सेन ने चुप रहो की जो पॉलिसी है वो प्रिंसिपल इसने फॉलो किया था। ईश्वरी सेन संसार चंद का टाइम होता है। संसार चंद इसको जो है kamlagarhfort को इन्वेजन करने का प्लान भी बनाता है और इसको बारह साल तक के लिए बंदी बना करके भी रखा था। फिर जालिम सेन आता है। जालिम सेन जब ईश्वरी सेन के साथ लड़ रहा होता है तो ये कांगड़ा में जाकर के छुपा था। और उसके बाद बलबीर सेन आता है। बलबीर सेन का हमने देखा, बलबीर सेन के टाइम में क्या हुआ कि जो महाराजा रंजीत सिंह है उनकी डेथ हो जाती है, और डेथ हो जाती है तो नवनिहाल सिंह इनके ऊपर अटैक, इसके ऊपर अटैक करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा और बाद में इसको जो पकड़ करके है जनरल वेंचुरा इसको पकड़ेगा और गोविंदगढ़ फोर्ट में इसको जेल में रखा जाएगा। और 1840 में कांगड़ा फोर्ट इन्होंने जीत लिया। सिखों को इसको नजराना देना पड़ता था, जो कि कब से चला आ रहा था, ईश्वरी सेन के टाइम से। ईश्वरी सेन के टाइम भी ज्वालामुखी ट्रीटी के बाद इनको नजराना देना पड़ता था और जालिम सेन जब दोबारा से लाहौर जाएगा तो बढ़ाया जाता 1815 में। और उसके बाद बलबीर सेन जो है 1845 में इसको लिबरेट कर दिया जाता है, kamlagarhfort भी वापस दे दिया और फिर इसकी डेथ हो जाएगी। इसका जो माइनर लीगल हेयर है वो भी जयसेन बनता है और वजीर गोसाऊ होता है। एक काउंसिल बनाई जाती है जिसका चेयरमैन वजीर गोसाऊ होता है। तो इसमें बड़े सारे जो रिफॉर्म्स है वो लिए थे, जिसमें कुछ एक जो फेमस थे, जिसमें कि जो फोर्स मैरिजेज है उसको बैन किया गया और जो विडो मैरिजेज है उसको सपोर्ट किया गया। और फिर इसने जो ये विजय सेन और ये क्या करता है, इसने जो विक्टोरिया पुल है, है ना, सस्पेंशन ब्रिज 1877 में बनाया, दिल्ली दरबार में भी ये पार्टिसिपेट करता है। उसके बाद आता है भवानी सेन। भवानी सेन का हमने देखा वो 1905 में एक तो जो प्रिंस वेल आए थे लाहौर, उससे मिलने के लिए जाता है और 1906 में दरबार हॉल बनाता है मंडी में और शोभाराम चरका घाट का जो है वो विद्रोह करता है, बट उसको with with the interference of Britishers उसको सपोर्ट कर दिया गया था और 1911 के दिल्ली दरबार में भी पार्टिसिपेट करेगा। Then last the Joginder Sen. So this is all about the.